पहला सवाल प्रिज्म से, समझिएगा ध्यान से भाई, देखो समझना जरूरी है, चाहे चीज़ कुछ भी हो समझना जरूरी है, ठीक है। कहता है कि a right triangular prism has equilateral triangle. देखो equilateral triangles as its base, एक प्रिज्म है उसका बेस कैसा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज उसका क्या है, बेस है। Side of triangle is fifteen centimetre, जिसका साइड कितना है, वो जो ट्रायंगल है इक्विलेटरल ट्रायंगल उसका साइड कितना है, fifteen centimetre. Height of prism is twenty root three centimetre. Prism का ऊंचाई कितना है, कितना ऊंचा है प्रिज्म, तो आप कहेंगे sir twenty root three centimetre क्या है, ऊंचा है। What is the volume of the prism, prism का आयतन क्या होगा। हिंदी वालों के लिए एक लंबवत ट्रायंगुलर प्रिज्म का आधार समबाहु त्रिभुज है। देखिए इसका आधार कैसा है, समबाहु त्रिभुज है। त्रिभुज की भुजा पंद्रह सेंटीमीटर है। प्रिज्म की ऊंचाई twenty root three centimetre, twenty root three centimetre का है, क्या है, प्रिज्म की ऊंचाई है। प्रिज्म का आयतन क्या होगा, in centimetre cube. Centimetre cube में वॉल्यूम हमेशा क्यूब में ही बताया जाता है। अगर लेंथ मीटर में है मीटर क्यूब, सेंटीमीटर में है सेंटीमीटर क्यूब, जो भी लेंथ होगा उसमें क्यूब लगा के बोलते हैं। अब देखिए, अब आप कहेंगे सर इसमें फिगर बनाइए, नहीं फिगर बनाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। मैंने आपको क्या बताया कि सर प्रिज्म का वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम का फॉर्मूला, तो आप कहेंगे sir area of base, area of base, area of base into height. यही बात मैंने आपको अभी बताया, आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई। हिंदी वालों भाई देखो हर हर जगह हिंदी इंग्लिश लैंग्वेज लिखना संभव नहीं है, इतना आपको समझ में आना चाहिए कि जो इसका हिंदी होगा वो आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई। अब देखिए आधार कैसा है, त्रिभुज है, त्रिभुज में भी कैसा है, समबाहु त्रिभुज। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, root three by four A square. और ए मेरा क्या बत किसको बताता है, तो ए जो है साइड को बताता है, भुजा को बताता है, ठीक है। तो root three by four A square into H four क्या, हाइट। अब देखिए रूट थ्री बाय फोर और ए के जगह पर क्या रखेंगे, पंद्रह, और पंद्रह का स्क्वायर मतलब पंद्रह गुना पंद्रह, यहाँ भी सेंटीमीटर लगेगा, यहाँ भी सेंटीमीटर लगेगा। और हाइट क्या दिया हुआ है, ट्वेंटी रूट थ्री सेंटीमीटर। तो centimetre into centimetre into centimetre क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर क्यूब, एक बार लिख देते हैं, ठीक है। अब करना कुछ नहीं है, कटम कुटाई कर दीजिए। तो देखिए चार से पाँच बार में चार पच्चे बीस, और root three into root three, root three into root three क्या थ्री हो जाएगा, और root three into root three क्या थ्री हो जाएगा, और तीन पच्चे पंद्रह, मतलब ये मेरा आ गया फाइनली पंद्रह गुना पंद्रह गुना पंद्रह और सेंटीमीटर क्यूब, और पंद्रह का क्यूब कितना होता है, आप कहेंगे सर तैंतीस पचहत्तर सेंटीमीटर क्यूब क्या हो गया इसका हमारा आंसर हो गया। क्या हो गया इसका आंसर हो गया। देखिए कोई दिक्कत हुआ आपको फिगर बनाने की आवश्यकता है नहीं है, बस आप तरीका ध्यान में रखिए। ज़रूरी नहीं है कि सब में एकदम फिगर बनाया जाए, फिगर बनाया जाता है आपको समझ में आए बेहतर। ऐसा नहीं कि आप इसको एग्जाम में भी फिगर बनाने के नहीं, पहले फिगर बनाएंगे सब कुछ लिखेंगे तब आंसर आएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब ये तो वॉल्यूम हमसे पूछा था, मान लीजिए मान लीजिए हमसे पूछ देता कि इस प्रिज्म का टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, ये तो हमसे आयतन पूछा था ना। अगर हमसे पूछ देता कि इसका सी एस ए क्या होगा, सी एस ए क्या होगा, यहाँ पे एल एस ए लिख लीजिए ना, एल एस ए क्या होगा, लेटरल सरफेस एरिया क्या होगा, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। तब कहते सर पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल एल एस ए बराबर होता है आधार आ, आधार का परिमाप गुना ऊंचाई। तो आधार इसका कैसा है, त्रिभुज, त्रिभुज में भी कैसा, समबाहु त्रिभुज, और समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, बोलेंगे सर तीनों भुजाओं का जोड़, तीनों भुजा का लंबाई बराबर होता है। तो हम मान लेते हैं कि उसका ईच साइड ए यूनिट है, तो तीनों साइड तीन यूनिट होगा, मतलब थ्री ए होगा, इंटू क्या, इंटू क्या लगा देंगे, हाइट। तो अब ध्यान दीजिए कि इसका लेटरल सरफेस एरिया क्या होगा, three into fifteen into height क्या है, ट्वेंटी रूट थ्री सेंटीमीटर। तो तीन पंद्रह है पैंतालीस और पैंतालीस दूना नब्बे, नब्बे पे एक जीरो, मतलब नौ सौ रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर क्या होगा इसका एल एस ए होगा, लेटरल सरफेस एरिया होगा। देखिए सब कुछ सीखिए, जरूरी नहीं है कि हर चीज़ के लिए अलग अलग सवाल आपको दिखाया जाए, ऐसा जरूरी नहीं है मेरे भाई। हर चीज़ को एकदम कहते हैं ना कि चीड़ फाड़ के पढ़ो, एक सवाल ऐसा पढ़ो कि उससे कितना सवाल आए आप उसको तोड़ दो। पढ़ने का मतलब ये होता है, ठीक है। अगर आपसे पूछ देता कि इसका एल एस ए क्या है, टी एस ए क्या है, टी एस ए क्या है, टोटल सरफेस एरिया, तो अभी अभी मैंने आपको बताया, देखिए क्या किया हम निकाले, एक तो वॉल्यूम निकाले, उसके बाद हम लोग निकाल लिए L S A lateral surface area. अगर टी एस ए भी पूछ देता, टोटल सरफेस एरिया भी पूछ देता, तो आपको मैंने अभी क्या बताया मेरे दोस्त कि टी एस ए क्या होता है, तो आप कहेंगे सर आप बताएं L S A plus two into area of base, two into area of base, आधार के क्षेत्रफल का दो गुना, ठीक है। तो अगर अब आप देखिए कि एल एस ए तो हम निकाल के रखे हैं नौ सौ रूट थ्री, अब निकालना है आधार का क्षेत्रफल और उसको दो से गुना कर देना है, बात यही है। तो आधार का क्षेत्रफल, आधार कैसा है, समबाहु त्रिभुज, और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, root three by four into A square. तो root three by four into A square, देखिए एल एस ए तो हमको मालूम है नौ सौ रूट थ्री, अभी हम लोग एल एस ए पे बात नहीं करने वाले, अभी हम लोग बात करने वाले हैं two into area of base, two into area of base, आधार का क्षेत्रफल का दो गुना। तो आधार मेरा कैसा है, समबाहु त्रिभुज है, और उसका क्षेत्रफल क्या होता है, रूट थ्री बाय फोर गुना ए स्क्वायर, ए मतलब क्या, पंद्रह का स्क्वायर, और इसको कितना से मल्टीप्लाई करना है, दो से मल्टीप्लाई। तो एक बार कटम कुटाई कर दीजिए, दो दूना चार, ठीक है, और ये पंद्रह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, मतलब ये हो जाएगा आपका टोटल सरफेस एरिया। अगर हमसे पूछता, टोटल सरफेस एरिया अगर हमसे पूछता तो हम लिखते लेटरल सरफेस एरिया नौ सौ root three centimetre square, last में लिख लेंगे, plus two into area of base, आधार के क्षेत्रफल का दो गुना, तो ये पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस रूट थ्री बटा टू, और इधर लगा देते सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। और ऑप्शन के हिसाब से हम आंसर क्या दे देते, ऑप्शन के हिसाब से हम लोग आंसर दे सकते हैं, बस इनको जोड़ना ही तो है, ठीक है। अब आप समझिए मेरे दोस्त, अब आप समझिए कि क्या क्या आपसे पूछ सकता है। आपसे वॉल्यूम पूछ सकता है, आपसे लेटरल सरफेस एरिया पूछ सकता है, आपसे टोटल सरफेस एरिया पूछ सकता है। तीनों चीज़ आपको निकालना आना चाहिए। अगर हम इसको सॉल्व करना चाहें तो रूट थ्री रूट थ्री यहाँ से कॉमन निकाल देंगे और नौ सौ प्लस दो सौ पच्चीस बटा दो को जोड़ना है तो नौ दूना अट्ठारह सौ और दो दो हज़ार पच्चीस, नौ दूना अट्ठारह सौ और दो सौ पच्चीस, तो ये हो जाएगा दो हज़ार पच्चीस बटा दो और इंटू में क्या रहेगा रूट थ्री और सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या हो जाएगा टोटल सरफेस एरिया। देखिए ऑप्शन बड़ा बड़ा देख के डरिएगा मत, एकदम आसान है। और यही रूट देख के, पावर देख के आपको डराया जाता है। बोलता है लोग, बोलेगा अरे निकालो सात का पावर दो सौ चार छः आठ नौ, इसका इसको हम भागा देंगे दस से तो इसका रिमाइंडर बताओ। उधर तेरी के क्या ज़रूरी है इतना दिमाग लगाना, क्या ज़रूरत है। ये डर है। जैसे कि जैसे कि आपको आपके मन में डर रहता है कि अगर हम भगवान को, ईश्वर को नहीं मानेंगे तो मेरे साथ बुरा हो जाएगा, तो इसी तरीक़ा से आपके मन में डर बिठाया जाता है कि आप कि आप अगर इन सवालों को नहीं लगाएंगे तो आपका एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। ऐसा बात नहीं है। हमेशा जज करने का तरीका ये है कि आप जिस भी एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं उसका प्रीवियस ईयर पेपर को एकदम ध्यान से एक बार देखिए, सिर्फ ध्यान से देखिए, बहुत पुराना नहीं। जैसे कि अभी आप दो हज़ार तेईस में एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं तो आप दो हज़ार बाईस देखिए, दो हज़ार इक्कीस देखिए, दो हज़ार बीस देखिए, एटलीस्ट पिछला का तीन साल आप ज़रूर देखिए। और इस बार का सिलेबस में क्या है, अगर सिलेबस में कोई बदलाव नहीं है तो एग्ज़ाम का पैटर्न भी एकदम सेम रहने वाला है। हाँ, क्वेश्चन का लेवल ऊपर नीचे हो सकता है, तो उसको सुधारने के लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस। बाकी दुनिया कुछ भी बोले आप कान में तेल डाल के प्रैक्टिस करते रहिए, देखिए आपका एग्जाम अच्छा जाएगा, है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, इस सवाल को देखिए। कहता है, पहले सवाल को समझिएगा, ठीक है। कहता है the base of right prism is a triangle whose perimeter is twenty eight centimetre and the end radius end radius of triangle is four centimeter. If the volume of the prism is three three six centimeter cube then its height is। किसी प्रिज्म का आधार अट्ठाईस सेंटीमीटर परिमाप वाला अट्ठाईस सेंटीमीटर परिमाप वाला एक त्रिभुज है जिसके अंतःवृत्त की त्रिज्या चार सेंटीमीटर है, जिसके अंतःवृत्त की त्रिज्या चार सेंटीमीटर है। यदि प्रिज्म का आयतन तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर क्यूब है तो प्रिज्म का ऊंचाई ज्ञात करिए। अब आप समझिए मेरे दोस्त, प्रिज्म का बेस कैसा है, त्रिभुज है। त्रिभुज का परिमाप दे दिया है, त्रिभुज का अंतःवृत्त का त्रिज्या दे दिया है। अब आप यहाँ पे कंफ्यूज रहेंगे, बोले सर अगर इस अगर हमें इसमें अगर हमें आयतन निकालना है तो तो आप क्या बताए हैं, आप बताए हैं कि प्रिज्म का आयतन होता है आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई। आधार है इसका त्रिभुज। अब त्रिभुज कैसा है ये तो दिया नहीं है, ये तो फंसने वाला बात हो गया। त्रिभुज कैसा है ये तो दिया नहीं है, बदले में त्रिभुज का परिमाप दे दिया है और त्रिभुज का अंतर्वृत्त का त्रिज्या दे दिया है। तो त्रिभुज का हमें चाहिए क्षेत्रफल, किसी ना किसी तरीका से हमें क्षेत्रफल निकालना होगा। तो त्रिभुज का परिमाप और अंतर्वृत्त के त्रिज्या से भी क्षेत्रफल निकाला जाता है। ज्योमेट्री में मैंने आपको ये बातें बताई होंगी, नहीं अगर आप भूल गए हैं तो आप यहाँ फिर से समझिए कि अगर आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो भैया एक तो हो गया कि आपका ना त्रिभुज का नाम दे दिया, समबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु है, विषमबाहु है, आइसोसेलेस है, स्केलन है, इक्विलेटरल है, राइट एंगल है। तो अगर त्रिभुज का नाम दे दिया, उस हिसाब से आपका डाटा दे दिया, तो आप उस पार्टिकुलर फॉर्मूला को लगा के एरिया निकाल सकते हैं। पहला तो आपका ये वाला। दूसरा तरीका ये है कि अगर किसी त्रिभुज का ऊंचाई दे दे और उसका आधार दे दे, तब भी हम कोई भी त्रिभुज का एरिया निकाल सकते हैं, half into base into height, half into आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई। तीसरा तरीका ये है कि अगर किसी भी त्रिभुज के तीनों भुजाओं का लेंथ दे दे और साथ में अंतःवृत्त का त्रिज्या दे दे, साथ में अंतःवृत्त का त्रिज्या दे दे, तो इसको थोड़ा बड़ा बनाते हैं, इसको थोड़ा बना बनाते हैं। ये हमारा ट्रेंगल है, ट्रेंगल है ना, इसका तीनों साइड ए यूनिट है, बी यूनिट है और सी यूनिट है, और इसके अंदर एक इन सर्कल है, इन सर्कल है, अंत अंतःवृत्त है, अंदर वृत्त है, वृत्त है तो इसका क्या होगा, रेडियस होगा, क्या होगा इसका, रेडियस होगा। अब हमें ये दो चीज़ मालूम है, ए भाई इन A plus B plus C को जोड़ेंगे तो क्या निकलेगा, परिमाप ही तो निकलेगा, और यहाँ परिमाप जोड़ के दिया हुआ है, ठीक है। तो या हमें तीनों भुजाओं का लेंथ दे दे या डायरेक्ट हमको परिमाप बता दे, बात बराबर है। अगर किसी भी त्रिभुज का तीनों भुजाओं का लेंथ दिया हो या तीनों भुजाओं को जोड़ के आपको परिमाप बता दिया हो और अंतःवृत्त का क्षेत्रफल आपसे दे दिया है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तब एरिया ऑफ ट्रायंगल कैसे निकालेंगे। तो आपको करना क्या है, तीनों भुजाओं का जोड़ मतलब परिमाप A plus B plus C और इसको डिवाइड कर दीजिएगा दो से, ये हो गया अर्ध परिमाप सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर और इनटू मल्टीप्लाई कर दीजिएगा रेडियस से। इसको हम ऐसे भी लिखते हैं S into R, S into R, S for semi perimeter, अर्ध परिमिति, अर्ध परिमाप, परिमाप का आधा। तो देखिए अब हम इस वाला फॉर्मूला से इसका तो क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। अब हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं तो हम आयतन भी निकाल सकते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया कि प्रिज्म का वॉल्यूम क्या होता है, आप बोलते हैं sir area of base, area of base into height, area of base into height. ध्यान दीजिए, तो इसका वॉल्यूम दिया हुआ है, वॉल्यूम कितना दिया हुआ है, वॉल्यूम आपका दिया हुआ है तीन सौ छत्तीस centimetre cube equal to area of base. तो इसका बेस कैसा है, त्रिभुज है, और त्रिभुज का क्षेत्रफल हम यहाँ कैसे निकाल रहे हैं, आधार का परिमाप का आधा, परिमाप का आधा गुना रेडियस। तो इसका परिमाप कितना है, अट्ठाईस, तो अट्ठाईस का आधा कितना, चौदह सेंटीमीटर, समझे ना, अट्ठाईस का आधा। अगर इस वाला त्रिभुज का हमें परिमाप क्षेत्रफल निकालना है और a plus B बराबर कितना दिया है, अट्ठाईस दिया हुआ है, ये हमारा क्या है, परिमिति है। तो अर्ध परिमिति कितना हो जाएगा, परिमिति का आधा, अट्ठाईस का आधा चौदह, और रेडियस हमारा कितना, चार दिया हुआ है। तो अगर हमें एरिया निकालना है तो हम कहेंगे सर चौदह गुने चार छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर क्या हो जाएगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। अब यही चीज़ हमें यहाँ लगाना है, तो एरिया ऑफ बेस, तो semi perimeter into in radius, semi perimeter into in radius, अर्ध परिमाप गुने अंतर्वृत्त का त्रिज्या, वो हमें क्या दे देगा, किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो अर्ध परिमिति या परिमाप, तो पूरा परिमाप हमारा कितना अट्ठाईस है, इसका आधा कितना चौदह, और इन रेडियस कितना चार, तो गुना चार सेंटीमीटर, और हाइट निकालना है तो हाइट को एज it is छोड़ देंगे मेरे जनाब। अब देखिए सेंटीमीटर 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 स्क्वायर से सेंटीमीटर क्यूब जाएगा तो यहाँ बच जाएगा सेंटीमीटर, और चौदह चौके छप्पन, तो ये हो जाएगा तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर बटा छप्पन बराबर क्या देगा, हाइट देगा, ऊंचाई देगा। और आप देखिए छप्पन से छः छः छत्तीस और छः पच्चीस तीस और तीन तैंतीस, छः बार में ये कट जाएगा। मतलब जो हमारा प्रिज्म है उसका हाइट क्या है, उसका ऊंचाई क्या है, तो आप कहेंगे सर छः सेंटीमीटर, और ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आप ये एक नया चीज़ यहाँ पे सीखे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल हम ऐसे भी निकाल सकते हैं। अगर हमें सवाल में ये चीज़ दे दिया हो कि जी त्रिभुज का परिमाप ये है और उसका अंतर्वृत्त का त्रिज्या ये है, तब आप क्षेत्रफल निकाल के देखिए। तो हम परिमाप का आधा को मल्टीप्लाई कर देंगे इन रेडियस से, क्या दे देगा, एरिया दे देगा। और यही वाला कंसेप्ट उठा के हमें इस सवाल में लगाना है। और एक भी सवाल इधर उधर से नहीं है, सारा का सारा सवाल किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है। तो आपका प्रैक्टिस वैसे ही होना चाहिए, ऐसा ना कि अपने मन से वो सवाल बना लिए ऊँट जैसा और आपको दे दिए कि बताओ इसका आंसर क्या होगा, हा हा हा, अरे गधा मास्टर, ऐसे थोड़े होता है। आपको समझ में आना चाहिए, आपको एग्जाम देना है, आपको वहाँ पे अच्छे से आंसर निकालना है। बात समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई समस्या? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कहता है सवाल, the height of a right prism with square base, कैसा बेस है इसका, square base is fifteen centimetre. Prism का ऊंचाई कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर। हाइट क्या है, पंद्रह सेंटीमीटर। और प्रिज्म कैसा है, उसका आधार कैसा है, वर्गाकार है, स्क्वायर बेस का है। If the total surface area, total surface area of the prism is six zero eight centimetre square. Prism का ना कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल दे दिया है और आपसे पूछा है कि इट्स वॉल्यूम is, इसका आयतन कितना होगा। हिंदी वालों के लिए, किसी प्रिज्म का आधार वर्ग है की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है, यदि प्रिज्म का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल छह सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर है तो आयतन ज्ञात करिए। क्या ज्ञात करिए, आयतन ज्ञात करिए। अब की बार ना ये सवाल इसी डब्बा से है। देखिए ये वाला डब्बा, ये वाला डब्बा आप समझिए, यही डब्बा है आपका, ठीक है। ये हमारा प्रिज्म है जिसका आधार वर्गाकार है, स्क्वायर बेस है, चारों ये वाला चारों साइड क्या है, बराबर है, ये हमारा क्या है, वर्ग है, ठीक है। इसका ऊंचाई यहाँ से यहाँ ऊंचाई क्या दिया है, यहाँ से यहाँ मेरा ऊंचाई क्या दिया है, ऊंचाई दिया है पंद्रह सेंटीमीटर। और इसका टोटल सरफेस एरिया दे दिया, टोटल सरफेस एरिया दे दिया है आपका छह सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसका आयतन पूछा है। अब जरा सोचो यार, क्या इस क्वेश्चन में कहीं भी ये जो हमारा वर्गाकार आधार है और ये भी हमारा वर्गाकार है, क्या इसका लेंथ दिया है? क्या वर्ग का भुजा का लेंथ दिया है? नहीं दिया है। इसका मतलब आयतन निकालने के लिए तो हमें वर्ग के भुजा का लेंथ चाहिए। अब लेंथ निकलेगा कहाँ से, तो इसके लिए क्या दिया है, टोटल सरफेस एरिया। तो टोटल सरफेस एरिया से हम ये जो हमारा वर्गाकार बेस है, जो हमारा स्क्वायर बेस है, इसका हम लेंथ निकाल लेंगे कि इसका एक भुजा का लंबाई कितना है, क्योंकि चारों भुजा आपस में क्या होता है, वर्ग का बराबर होता है। तो फोटो बनाने की आवश्यकता है नहीं, इसका फोटो आप दिमाग में बना लीजिए, ठीक है। अब आप समझिए मेरे दोस्त कि जो हमारा वर्गाकार बेस है, वर्गाकार जो हमारा बेस है उसका साइड मान लेते हैं ए है, उसका ईच साइड क्या है, ए है, ठीक है। क्या क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है टोटल सरफेस एरिया। अच्छा, टोटल सरफेस एरिया बराबर क्या होता है, आप कहेंगे sir L S A plus L S A plus two into area of base, दो गुना आधार का क्षेत्रफल। तो टोटल सरफेस एरिया। अब बात है कि एल एस ए कैसे निकालते हैं। L S A lateral surface area, पार्श्व पृष्ठ का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, तो आप कहेंगे सर आधार का परिमाप गुना ऊंचाई। अब जो ये हमारा प्रिज्म है कैसा है, वर्गाकार है, और वर्ग का परिमाप क्या होता है, बोलेंगे सर चारों भुजाओं का जोड़, और हम प्रत्येक भुजा को क्या माने हैं, ए। तो तो इसका जो लेटरल सरफेस एरिया होगा वो फोर ए इंटू क्या हाइट इंटू क्या हाइट, प्लस इसमें जोड़ देंगे, प्लस इसमें जोड़ देंगे टू इंटू आधार का क्षेत्रफल। आधार कैसा है, वर्गाकार है, और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर, और हम प्रत्येक भुजा को क्या माने हैं, ए माने हैं, मतलब ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर ई, यही होगा, यही चीज़ होगा एकदम एग्जैक्टली। अब आप समझ गए। और जी टोटल सरफेस एरिया क्या दिया हुआ है, six zero eight centimetre square बराबर फोर ए इंटू हाइट क्या है, फिफ्टीन है, प्लस टू ए स्क्वायर, यही आपका दिया हुआ है जी माजरा। तो ये हो जाएगा पंद्रह चौके साठ प्लस टू ए स्क्वायर, मतलब आप इसको देख लीजिए, ये आपका द्विघात समीकरण बन गया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन के तैयार हो गया, ठीक है। अब आप ध्यान दीजिए जरा, क्या हम इसको इस छः सौ आठ को हम इधर ले जाएंगे तो इसको हम थोड़ा सजा देते हैं, ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर प्लस पंद्रह चौके साठ ए और ये इधर जाके माइनस में हो जाएगा सिक्स जीरो आठ, ठीक है, सेंटीमीटर को भी रहने देते हैं, और ये बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्या इस द्विघातीय समीकरण को, इस क्वाड्रेटिक इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को थोड़ा हल्का करते हैं, हर टर्म में दो से डिवाइड लगा देते हैं, दो से यहाँ, दो से यहाँ, दो से यहाँ, दो से यहाँ, तो जीरो को दो से भागा देंगे क्या आएगा, जीरो आएगा। और टू ए को टू से डिवाइड करेंगे, यहाँ आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस यहाँ साठ का आधा तीस ए माइनस छः सौ आठ का आधा तीन सौ चार बराबर क्या, जीरो। अब इस द्विघात समीकरण को तोड़ना आना चाहिए। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कैसे तोड़ा जाता है ये हम आपको अलजेब्रा वाले चैप्टर में बताएंगे, इसके जस्ट बाद हम लोग अलजेब्रा पे आएंगे, यहाँ आप समझ लीजिए। तो पहला और आखिरी टर्म का मल्टीप्लाई का जोड़ या घटाव बीच वाले टर्म के हिसाब से हम लोग करते हैं। तो तीस है तो तीस आठ आठ तीन चौबीस दो सौ चालीस, अड़तीस अठे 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 चौंसठ अड़तीस चौबीस, हाँ तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं A square plus thirty eight A minus eight A eight A minus three zero four equal to zero. देखिए अड़तीस अट्ठे अड़तीस अट्ठे कितना होगा, तीन सौ चार, अठी अठी चौंसठ और आठ तीन चौबीस और छः तीस, तीन सौ चार हो गया, और अड़तीस में आठ गया तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा, सेटिस्फाई कर गया। ये चीज़ ना आपको आना चाहिए वर्बली, ठीक है। तो यहाँ से ए स्क्वायर को कॉमन लेंगे, क्या बचेगा, a plus thirty eight into यहाँ से माइनस आठ को कॉमन लेंगे तो यहाँ भी बचेगा a plus thirty eight equal to zero. अब इन दोनों में एक कॉमन है ए प्लस थर्टी एट, और जब ए प्लस थर्टी एट को कॉमन लिए तो हमारा बच गया ए माइनस आठ और ए माइनस आठ बराबर जीरो है। इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, a plus thirty eight equal to zero और a minus eight equal to zero. तो ए का दो वैल्यू आएगा, एक माइनस का अड़तीस और एक आएगा प्लस का आठ। तो भाई नेगेटिव किसी भी चीज़ का लंबाई नेगेटिव नहीं होगा, ये क्या होगा, आठ होगा। तो जो हमारा भुजा का लेंथ निकला वो क्या निकला, आठ निकला। क्या निकला, आठ निकला। अब देखिए, अब हमें निकालना है आयतन, वॉल्यूम। क्या निकालना है मेरे दोस्त, वॉल्यूम। तो वॉल्यूम बराबर क्या होता है, देखिए हम एक एक चीज़ आपको लिख लिख के बता रहे हैं। वॉल्यूम बराबर क्या होता है, बोलेंगे आधार का क्षेत्रफल, area of base, area of base, area of base into क्या होता है, हाइट। क्या होता है मेरे दोस्त, हाइट होता है मेरे भाई। देखो समझो ठीक से, प्यार से समझा रहे हैं, समझ जाओगे तो फिर परेशानी का सामना नहीं करना होगा। अब ध्यान दो, आधार हमारा कैसा है, वर्गाकार है, और उस वर्गाकार का भुजा कैसा है, तो जी आठ सेंटीमीटर। कैसा, आठ सेंटीमीटर। तो अगर कोई वर्ग का भुजा आठ सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? बोलेंगे सर आठ गुने आठ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर कितना होगा? Sixty four centimetre square into height कितना दिया है? हाइट दिया है फिफ्टीन पंद्रह सेंटीमीटर। तो भाई सेंटीमीटर स्क्वायर इंटू सेंटीमीटर क्या हो जाएगा? सेंटीमीटर क्यूब क्या हो जाएगा? सॉरी क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये सेंटीमीटर क्यूब। और चौंसठ गुने पंद्रह, पंद्रह चौके साठ और पंद्रह छक्के नब्बे और छः छियानवे, नौ सौ साठ सेंटीमीटर क्यूब इस वर्गाकार प्रिज्म का क्या होगा? आयतन होगा। देखिए कितना अच्छा सवाल था, आपको टोटल सरफेस एरिया दे दिया था और उसके हिसाब से आपको सॉल्व करना था। तो आप कहाँ कहाँ फंसेंगे? आप आप इस कंसेप्ट में फंस सकते हैं। अगर आप यहाँ पे नहीं फंसे तो आप फिर इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को तोड़ने में समय लगा देते, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को तोड़ने में समय लगा देते हैं। तो इसको तोड़ना कैसे है हम आपको बताएंगे, जब हम अलजेब्रा में क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ाएंगे ना, तब हम वहाँ आपको बताएंगे कि इसको तोड़ना कैसे है। तो ए का वैल्यू क्या आया? आठ। अब हम आसानी से इसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं। अब देख लीजिए एक बार, कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए ऐसे सवालों में। और आगे बढ़ते हैं। इस सवाल को देखिए, एकदम ध्यान से समझिएगा, एकदम ध्यान लगा के। जैसे पूजा में बोलते हैं ना पंडित जी, गणेश जी का ध्यान लगाइए, शंकर जी का ध्यान लगाइए, अपने माता पिता का ध्यान लगाइए, उसी तरीक़ा से अभी आप इस सवाल का ध्यान लगाइए कि सवाल कहता क्या है। कहता है कि the base of a right prism is a trapezium. अब की बार आधार क्या है? ट्रेपेजियम है, समलंब चतुर्भुज है, trapezium. The length of parallel sides are eight centimetre and fourteen centimetre. अब देखिए ट्रेपेजियम का फिगर आप आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ट्रेपेजियम होता कैसा है, ठीक है। The length of parallel sides are eight centimetre and fourteen centimetre and distance between the parallel side is eight centimetre, parallel sides is eight centimetre. If the volume of the prism is one zero five six centimetre cube, दस सौ छप्पन सेंटीमीटर क्यूब है, then the height of the prism is what? Prism का ऊंचाई पूछा है, प्रिज्म का ऊंचाई पूछा है। तो भाई ये एक ऐसा फिगर है, ये एक ऐसा प्रिज्म है जिसका आधार समलंब चतुर्भुज है। तो स, तो अगर इसका आयतन निकालना है तो आप कहेंगे सर इसका आयतन होगा area of base into height. तो एरिया ऑफ बेस में किसका एरिया निकालेंगे? समलंब चतुर्भुज। अब समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है? Half into sum of parallel side into height. तो एक हाइट तो एक हाइट तो होता है आपका पैरेलल एक हाइट तो होता है आपका समलम में भी होता है, तो पहले समलम को समझ लीजिए, ठीक है। तो देखो भाई, ये हमारा समलम चतुर्भुज है, ये हमारा क्या है, समलम चतुर्भुज है। इसका दो साइड हमेशा पैरेलल होता है, तो ये दोनों साइड क्या है, समांतर है। अब इनका लेंथ दे दिया है, कितना दिया है, आठ और चौदह, तो लंबा वाला चौदह और छोटा वाला साइड आठ है। इसका ऊंचाई, इसके बीच का ऊंचाई, इसके बीच का ऊंचाई या इन दोनों समांतर भुजाओं के बीच का दूरी कह लीजिए, वो दिया है आठ सेंटीमीटर। तो इसका एरिया निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हाफ इंटू समांतर भुजाओं का जोड़। तो जो दोनों भुजा मेरा समांतर है, एक आठ है एक चौदह है, तो चौदह और आठ कितना, चौदह और आठ बाईस, और गुना इन दोनों भुजाओं के बीच दूरी कितना है, आठ है, कितना है, आठ है। तो बाईस, दो से आठ को काटेंगे चार बार में, ठीक है। तो ये बाईस चौके अट्ठासी या बाईस गुना चार, आप उसको जो भी लिख लीजिए, अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर क्या होगा, इस समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होगा। और इसके क्षेत्रफल से प्रिज्म का के ऊंचाई को मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्रिज्म का वॉल्यूम निकल जाएगा। बात समझ रहे हैं। अब भाई ऐसा प्रिज्म बनाना मेरे लिए थोड़ा टेढ़ा खीर है, तो माफ़ करना। प्रिज्म ये ऐसा है जिसका आधार जिसका आधार में क्या है, समलंब चतुर्भुज। तो जैसा आधार होगा वैसा ही उसका सबसे ऊपर वाला भाग होगा। बाकी हम आपको प्रिज्म बना के दिखाएं ना, और अगर नहीं समझ में आता है ना तो गूगल बाबा से बोलिए कि हमको ट्रेपेजियम बेस वाला प्रिज्म दिखाइए, तो आपको दिखा देगा, आप वहाँ से समझ जाइएगा, ठीक है। अब देखिए वॉल्यूम क्या होगा, प्रिज्म का वॉल्यूम क्या होगा। अच्छा, हिंदी में हम सवाल नहीं पढ़े, पढ़ देते हैं। कहता है किसी प्रिज्म का आधार एक समलंब है, एक समलंब है, या यहाँ पे समलंब चतुर्भुज आप जोड़ दीजिएगा। समलंब की समांतर भुजाएं आठ सेंटीमीटर और चौदह सेंटीमीटर। देखिए ये दोनों साइड के आमने सामने का साइड क्या होता है, समांतर होता है, पैरेलल होता है। एरिया में आपको बताए हैं और ज्योमेट्री में भी आपको बताए हैं, ठीक है। उनके बीच की दूरी, ये दोनों साइड के बीच का दूरी आठ सेंटीमीटर है। यदि प्रिज्म का आयतन दस सौ छप्पन सेंटीमीटर क्यूब है, दस सौ छप्पन सेंटीमीटर क्यूब है, तो प्रिज्म की ऊंचाई क्या होगी, तो प्रिज्म का हाइट आपसे पूछा है। तो देखिए वॉल्यूम दिया है तो वॉल्यूम वाला फॉर्मूला ही हमें लगाना है। तो प्रिज्म का वॉल्यूम क्या होगा, area of area of base into height, area of base into height. तो वॉल्यूम क्या दिया है, we for volume है, वॉल्यूम दिया है दस सौ छप्पन centimetre cube equal to area of base. तो बेस कैसा है, समलंब चतुर्भुज है, और समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, हाफ इंटू समांतर भुजाओं का जोड़। तो दोनों समांतर भुजा कितना का है, आठ का है और चौदह का है, तो चौदह और आठ कितना, बाईस, और बाईस और इन दोनों समांतर भुजाओं के बीच का दूरी कह लीजिए या ऊंचाई कह लीजिए, जो क्या दिया हुआ आठ सेंटीमीटर गुना प्रिज्म का ऊंचाई, और यही हमसे क्या है पूछा है, यही हमसे पूछा है। तो अब देखिए भाई, इसको काट लीजिए दो से चार बार में, और चार से इसको काट लीजिए दस सौ छप्पन को, तो चार दूना आठ, दो पच्चीस, चार छः के चौबीस और चार चौके सोलह, दो सौ चौंसठ, और बाईस से ये कट जाएगा। अच्छा समझ में नहीं आएगा तो एक बार हम लिख देते हैं। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, दो सौ चौंसठ सेंटीमीटर। इधर हमारा सेंटीमीटर गुना सेंटीमीटर, सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा कट जाएगा, क्या बचेगा सेंटीमीटर, भागा में ये बाईस हमारा नीचे आ जाएगा, और इधर का बच जाएगा मेरे दोस्त हाइट बच जाएगा जो हमें निकालना है। तो बाईस से दो सौ चौंसठ को भाग लगाना है, तो बाईस दहा के दो सौ बीस और बाईस दूना चौवालीस, बीस और चौवालीस चौंसठ, हाँ बारह बार में ये हमारा कट जाएगा, ठीक है। तो हाइट मेरा क्या निकल के आया, प्रिज्म का हाइट क्या निकल के आया, बराबर बारह सेंटीमीटर। देखिए कितना अच्छा सवाल है, प्रिज्म से ना कंसेप्ट वाला सवाल आता है, हर सवाल में आपका थोड़ा बहुत सर दर्द हो सकता है, बस आपको ध्यान देना है कि आपको करना क्या है। तो आप देख रहे हैं सिर्फ फॉर्मूला को हम समझ गए, फिगर को हम समझ गए, तो हमारा क्वेश्चन सारा का सारा टूट जा रहा है, बन जा रहा है। आप इसी तरीक़ा से हर एक चीज़ को समझने का प्रयास करिए तो ज़िंदगी आसान हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को देखिए, कहता है कि a solid right prism made of iron has cross section of a triangles of side five centimetre, five centimetre, ten centimetre, thirteen centimetre and of height ten centimetre. If one cubic centimetre of iron weights seven gram then the weight of the prism is approximately. बोला है कि रूट फोर्टीन का वैल्यू आप थ्री पॉइंट सेवन फाइव ले सकते हैं। कहता है कि किसी प्रिज्म का आधार एक त्रिभुज है जिनकी भुजाएं पाँच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर तथा ऊंचाई दस सेंटीमीटर है। यदि एक सेंटीमीटर क्यूब लोहे का वजन सात ग्राम है तब पूरे प्रिज्म का वजन ज्ञात करें। देखिए वजन पे आप मत जाइए, प्रिज्म का आधार कैसा है, त्रिभुजाकार है। त्रिभुज में भी कैसा है, तीनों भुजा आपका दिया हुआ पाँच दस तेरह, तीनों भुजा का मेजरमेंट अलग अलग है, मतलब त्रिभुज हमारा कैसा है, स्केलन ट्रायंगल है, विषमबाहु त्रिभुज है। तो इसका आयतन निकालेंगे तब ना वजन निकालेंगे भाई। इसका पहले हम आयतन निकालेंगे और आयतन को फिर इस थ्री पॉइंट सेवन फाइव ग्राम से मल्टीप्लाई करेंगे तभी ना हम वजन को निकालेंगे, क्योंकि दिया हुआ है आपका, दिया हुआ है कि एक सेंटीमीटर क्यूब का वजन है सात ग्राम, कितना ग्राम, सात ग्राम। तो हम पूरा इसका, इस प्रिज्म का वॉल्यूम कितना है उतना को हम फिर आ, सात ग्राम से मल्टीप्लाई कर देंगे तब हमारा पूरा प्रिज्म का वजन निकल जाएगा, ठीक है। आपको वेट इक्वल टू हमेशा, देखिए फिजिक्स वालों को ये सब चीज़ बेहतर समझ में आता है, उनको मालूम है कि अगर किसी भी चीज़ का वेट निकालना है तो उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं उसका volume volume into density, volume into density, आयतन गुना घनत्व। तो इसका घनत्व क्या है, एक सेंटीमीटर क्यूब में कितना लोहा है, सात ग्राम है, है ना। अब ध्यान दीजिए, एक सेंटीमीटर क्यूब मतलब क्या, एक सेंटीमीटर लंबा, एक सेंटीमीटर चौड़ा और एक सेंटीमीटर ऊंचा, मतलब एक लड्डू का गोटी क्या है, क्यूब शेप का है। तो एक सेंटीमीटर लंबा चौड़ा ऊंचा अगर कोई क्यूब है तो उसका वजन कितना, सात ग्राम है इस सवाल के हिसाब से, ठीक है। तो अब आप समझिए कि इस प्रिज्म का आधार कैसा है, त्रिभुज है। त्रिभुज में भी कैसा है, तो जी विषमबाहु त्रिभुज है, और विषमबाहु त्रिभुज का तीनों भुजा आपका अलग अलग दिया हुआ। अब आप कहेंगे सर इसका आयतन, आयतन के बारे में जैसे ही सोचेंगे तो आपको फॉर्मूला याद आएगा कि सर आयतन जो होगा वो आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई होगा। तो ऊंचाई तो हमारा दस सेंटीमीटर प्रिज्म का दिया हुआ है। अब आधार का क्षेत्रफल, आधार हमारा कैसा है, विषमबाहु त्रिभुज है। विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, देखिए ये चीज़ आपका सवाल में लिखा हुआ है, ठीक है भाई, तो इसको हटा देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा विषमबाहु त्रिभुज है, विषमबाहु त्रिभुज है और अलग अलग मान लीजिए ये पाँच सेंटीमीटर है, ये दस सेंटीमीटर है और ये तेरह सेंटीमीटर है। तो इसका एरिया क्या होता है, एरिया होता है root under S into S minus A into S minus B और इंटू में एस माइनस इंटू में एस माइनस सी होता है, ठीक है। अब एस क्या है, एस जो है अर्ध परिमिति, क्या है, सेमी पेरीमीटर है, अर्ध परिमिति है, मतलब इस इस ट्रायंगल का पेरीमीटर निकाल के दो से भाग दे देंगे तो दस और तेरह, तेईस और पाँच अट्ठाईस, तो इसका परिमाप कितना हो गया अट्ठाईस, और अट्ठाईस का आधा कितना हो गया चौदह, चौदह क्या होगा इसका पेरीमीटर हो गया, ठीक है। और ए बी सी क्या है, तो तीनों भुजाओं का लेंथ है, ठीक है। अब आप समझ गए, आगे बढ़ते हैं। तो इससे प्रिज्म का वॉल्यूम क्या होगा, आप कहेंगे सर वॉल्यूम बराबर एरिया ऑफ बेस। देखिए हम बार बार लिख रहे हैं, है ना, area of base into height, area of base into क्या होगा सर, हाइट होगा। तो एरिया ऑफ बेस तो तो हमारा इस प्रिज्म का आधार कैसा है, एक त्रिभुज है, वो भी स्केलन है, विषमबाहु त्रिभुज है। तो विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, root under S into S minus A into S minus B into S minus C. तो अब जरूरी नहीं है कि हम इसको यहाँ लिखेंगे, नहीं, पूरा डाटा आपके पास है। एस का वैल्यू है चौदह, ए ए है, बी है, सी है, तीनों को आप घटा के लिखिए। तो रूट अंडर तो रूट अंडर एस, एस मेरा कितना है चौदह गुना एस माइनस ए, तो चौदह माइनस पाँच कितना बचा नौ गुना एस माइनस बी, तो चौदह में दस माने तो दस तो कितना गया चार, कितना बचा चार। एस माइनस सी चौदह में तेरह गया, कितना बचा एक, गुना हाइट कितना दिया है दस सेंटीमीटर। अब आप ध्यान दो मेरे दोस्त, मेरे भाई राजा, हटाओ ना सेंटीमीटर को यार, सेंटीमीटर क्यूब में देंगे ना आंसर, ठीक है। तो अब जरा ध्यान दो कि इसको तोड़ेंगे कैसे। तो रूट नौ के लिए तीन बाहर आएगा और रूट चार के लिए दो बाहर आएगा और रूट चौदह के लिए कुछ नहीं, ये रूट चौदह हो जाएगा और गुना में दस, तो तीन दूना छः और छः है साठ रूट चौदह सेंटीमीटर क्यूब क्या आ गया, इसका वॉल्यूम आ गया। देखिए सवाल में पहले से दिया हुआ है कि take root fourteen equal to three point seven five, इसका मतलब ये है कि कैलकुलेशन में आपका रूट फोर्टीन कहीं ना कहीं गिरेगा और जब गिरेगा तो उसका value three point seven five रख के मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये तो हो गया इसका आयतन, इसका आयतन कितना हो गया, आयतन बराबर साठ root sixteen root fourteen centimetre cube, और एक सेंटीमीटर क्यूब का एक सेंटीमीटर क्यूब का वजन कितना है सात ग्राम। अगर एक सेंटीमीटर क्यूब का वजन सात ग्राम है तो इस प्रिज्म का total weight total weight weight बराबर हो जाएगा साठ रूट चौदह गुना सात, साठ रूट चौदह गुना सात, तो छः सते बयालीस, चार सौ बीस गुना रूट फोर्टीन का value three point seven five, और ये वजन किस में आएगा, ग्राम में आएगा, ठीक है, क्योंकि ये सात ग्राम है। तो जी चार सौ बीस को अगर तीन से मल्टीप्लाई करेंगे भैया तो चार सौ बीस और चार सौ तिया बारह सौ, चार सौ तिया बारह सौ, बारह तिया साठ, चार सौ बारह सौ साठ, और ये है आपका point seven five, point seven five को हम लिखेंगे तीन बटा चार और चार से भागा देंगे इसको, तो ये मेरा हो जाएगा भैया चार कम चार, चार कम चार जीरो और चार पच्चे बीस, तो ये हो जाएगा तीन से तीन सौ पंद्रह। अच्छा, तो ये आपका हो जाएगा पंद्रह सौ पचहत्तर, पंद्रह सौ पचहत्तर ग्राम अप्रोक्सीमेटली इसका क्या हो जाएगा, वजन हो जाएगा प्रिज्म का। देखिए सवाल को हल्का में मत लीजिएगा, ठीक है, बढ़िया से समझिए, उसके बाद स्टेप लीजिए। ऐसा नहीं कि सवाल को देखिए और भिड़ गए। कैलकुलेशन कहीं पे भी आपको आसान नहीं दिखेगा, ठीक है। यहाँ आपको मल्टीप्लाई करना ही होगा, यहाँ आपको मल्टीप्लाई करना ही होगा, यहाँ आपको रूट अंडर निकालना ही होगा। आप आप इसका बेस है एक स्केलन ट्रायंगल है, विषम बाहु है, तो उसका क्षेत्रफल आपको निकालना ही होगा।
समझ रहे बात को ना? तो एकदम मस्त वाला सवाल है, अब देख लीजिए। तो इस तो ये वाला जो हमारा प्रिज्म है इसका वजन पंद्रह सौ पचहत्तर ग्राम है, इसका आयतन आया साठ रूट चौदह सेंटीमीटर क्यूब, और सवाल में दिया हुआ है कि रूट चौदह का value three point seven five लेना है। ये जैसे ही इस पे आप पे नज़र जाएगा ना परीक्षा में, तो आप समझ जाइएगा कि कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं रूट चौदह आएगा, और जहाँ रूट चौदह आएगा उसका वैल्यू ये रख देना है, ठीक है। और अगर ये चीज़ नहीं दिया रहता और ऑप्शन में भी रूट चौदह रहता ना, तो हम इसको ना ऐसे ही आंसर दे देते, चार सौ बीस रूट चौदह हम लिख के आंसर मेरा निकल जाता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।